नमस्कार किसान सातियों स्वागत आप सभीका आपके अपने लोग प्रिडी यूटूब चेनल में किसान भाईयों आज गेहों की बात कर तो गेहों में बहंकर से बहंकर तेज़ी देखने को मिल रही है आज गेहों का भाव 1926 रुपे प्रती क्वंटल के हिसाब से भिक रहा है वही अलवर मंडी की बात करें अलवर मंडी में 27 रुपे प्रती क्वंटल के हिसाब से गेहों का भाव रहा है जैपुर मंडी में 25 उर्पे प्रती क्वंटल के हिसाब से गयों का भाव रहा है किसान भायों जादा से जादा गयों का भाव बढ़ रहा है और बताया जा रहा है कि अगले कुछ दिन बाद गयों के भाव में 3000 की तीजी देखने को मिल सकती है यानि कि गयों 3000 के पार जा सकता है जिसे हमारी सबी किसान भायों को अपनी पिसल का उचिदा मिल सकता है किसान भायों जादा से जादा वीडियो को शेर करें लाइक करें आपको हम रोजाना ऐसी latest मंडी भाव अपडेट की जानकारी सहीवे सटीक जानकारी इस चैनल पर रोजाना प्रवाइड कराते रहते हैं जादा से जादा वीडियो को शेयर करें लाइक करें आपको बता दी सरसो के भाव में बैंकर से बैंकर तेजी देखने को मिल रही है सरसो के भाव 35.000 पर प्रती क्वंचल की साफ से विक्राई ओर बताय जा रहा है कि इस सीजन में कपास के भाव में 15,000 के पार जा सकता है किसानवाईओ इस बार कपास की बहुत कम फसल होने के काराण ज़्यादा से ज़्यादा भाव बढ़ सकता है तो किसान भाई आप भी कपास के पसल बोई जिसे आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाप राप्त हो सके ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें लाइक करें हर किसान भाई तक इस वीडियो को पहुचाए मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए जै जवान जै किसान